नमस्ते फ्रेंड स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से रागवेंदार्ट गैलरी में आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि कैसे मैं अपने ओर्डर्स को रेडी करती हूँ कैसे मैं उनको पैकिंग करती हूँ और कैसे मेरा ये सारा काम होता है मुझे बहुत सारे फ्रेंड्स के कमेंट्स आ रहे थे कि मैं उनके साथ शेयर करूँ कैसे मैं सब कुछ करती हूँ तो जैसे कि मैंने आपके साथ पहले भी ऐसी वीडियो शेयर की हैं जो कि मैंने ओर्डर्स को रेडी किया है उनको भेजा है तो चलिए आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये दो बोक्स हैं मेरे पास जिन में की मैंने जो मुझे ओर्डर्स बनाना है वो मैंने मंगाया है यहां पर यह मैंने दो बोटल्स रेडी की हैं आपके साथ मैंने पहले भी एक वीडियो शेयर की थी जिसमें मैंने बोटल के साथ लेंप बनाया था जो मैंने एक बार के लिए रेडी किया था मेरे कुछ फ्रेंड्स ने मुझसे पूछा था कि क सब कुछ नहीं होता क्योंकि जरूरी नहीं है कि जो हम बना रहे हैं वो सभी लोगों को पसंद आए सभी के टेस्ट का हो तो जैसे कि मैंने सबसे पहले बार के लिए जो लैंप रेडी किया था वो इस तरह के बार या रेस्टरेंट्स के लिए एक अलग ही आइडिया था तो साल काफी लोगों को काफी पसंद आया तो इसी तरह से मुझे उघी से काफी सारे ओडर्स अपर वहरा थे लोगोंने वह अपने घर के लिए मैं जरूर आपके question का जवाब दोंगी और इस तरह से मैंने यहां पर कॉन वाला जो है वो काम किया है सबसे पहले वीडियो है थोड़ी अलग है यहां मैंने मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं आपके साथ जो यह बोटल से शेयर करूं या नहीं करूं लेकिन फिर मुझे करते हैं और हमें orders मिलना शुरू हो जाते हैं सबसे पहले तो हमें बहुत बार अपनी जो relatives हैं जो हमारे जानने वाले हैं जो हमारे friends हैं उनके हम order बनाते हैं उनको अगर हमारा काम पसंद आता है तो उनके जो जानने वाले हैं फिर वो हमसे कुछ बनवाते हैं और इसी तरह जैसे धीरे धीरे हमारे जो link हैं वो बढ़ते चले जाते हैं जैसे कि मैं आपको बताऊँ जो lamp मैंने बनाया था उस lamp को बनाने के बाद मैंने 6 order और complete किये हैं अब ये देखिए जो 6 order मैंने complete किये हैं वो और भी बहुत लोगों को देखने को मिलेंगे जिनके घरों में वो आप से यही कहूंगी अगर आप कुछ भी start करना चाहते हैं कुछ शुरू करना चाहते हैं तो पस उसको start कर दें जब तक आप नहीं करेंगे तब तक आपको उसके बारे में कोई knowledge भी नहीं बढ़ेगी जब आप कोई भी काम start करेंगे तो उससे related knowledge आपकी बढ़ती जाएगी यहाँ पर जो कॉन मैंने लिया है फ्रेंट्स वो मैंने मार्बल डस्ट पावडर का कॉन लिया है कॉन से रिलेटेड वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं मैंने वो अल्रेडी डाली हुई है जो नाम है वो लिखने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा मोटा कॉन लि अब यहां पर मैंने जो हमारा काम है उसको सूखने के बाद मैंने वार्णिश ली है और वार्णिश को मैंने काफी अच्छे से यहां अपलाई किया है जब भी आप कुछ ऐसा बनाते हैं तो आप ध्यान रखें वार्णिश आप जरूर लगाएं आपको अगर इस तरह से वार कोई जैसो लिया था जैसो इस रेलेटेड वीडियो भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं कि कैसे आप चार तरह से घर-पर लेडिया अब यहां पर यहां पर यहां पर आपको दिखाती तो वीडियो काफी लंबी हो जाती अब देखिए अब मुझे बताईएगा जरूर मे से आपको ज़्यादा अच्छी कौन सी लगी अब चलिए जल्दी से इनको पैक कर देते हैं यहां पर मेरे पास अल्रेड़ी यह जो बॉक्स हैं यह बोटल के साथ ही आये थे वैसे मैं जो नॉर्मल पैकिंग करती हूं तो मैं फिर वो बबल रैप की साथ अपना जो की आर्ट बार जाएंगे तो मुझे इन में कोई टंशन नहीं है कि यह मदब कहीं खराब हो जाएंगी या कोई प्रॉब्लम आएगी बस इसी तरह से मैं जो हमारी सारी पैकिंग है वो कर लेती हूं तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक जरूर कर दीजेगा और आगे भी मेरी वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ही जरूर कर लिजेगा तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाबाई, टेके,